आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं simple present tense का interrogative negative सेंटेंस। इससे पहले हम लोगों ने interrogative सेंटेंस देख लिया हुआ है। अगर आपको वहाँ पे कोई भी डाउट है तो इसमें नहीं समझ में आएगा, तो सबसे पहले आप उस वीडियो को पहले देख लें, उसके बाद इस वीडियो पे आए। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं फॉर्मूला के बारे में। इसका फॉर्मूला क्या होता है, यानी इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। जब तक आपको स्ट्रक्चर नहीं आएगा तब तक आप Hindi से इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं बना पाइएगा। तो पहले हम लोग इसका फॉर्मूला देख लेते हैं। फॉर्मूला होता है इसका डू या डज। डू या डज में से किसी एक का प्रयोग करते हैं, फिर आपका सब्जेक्ट आता है, फिर नॉट, फिर भी वन यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं, फिर ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आपको मैं कुछ कराता हूं, उसके बाद आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कैसे फॉर्मूला का प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल आपका, क्या, क्या तुम, क्या तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो, क्या तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो। तो अगर आप लोगों ने इसका बना लिया है तो बहुत अच्छी बात है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा सबसे पहले किसने बनाया है। क्या तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो, क्या तुम क्रिकेट नहीं खेलते हो। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको डू या डज में से किसी एक का प्रयोग करना है। तो मुझे बताइए यू के साथ यानी, आ, तुम के साथ, यानी तुम का इंग्लिश क्या होता है यू, यू के साथ किसका प्रयोग होता है, डू का या डज का। तो देखिए मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया हुआ है कि जब भी आपको दिखेगा ही, सी, इट या सिंगुलर नेम दिखेगा तो उसके साथ किसका प्रयोग करते हैं, डज का, और बाकी के साथ डू का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए तुम है यानी यू है, तो यू यहाँ पे कहीं पे भी है नहीं है, यानी कि यहाँ पे डज तो नहीं लगेगा, डज नहीं लगेगा तो बचा क्या, डू, यानी इसके साथ क्या लगेगा, डू लगेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डू, तो क्या हो जाएगा, डू। तो डू लगाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको क्या लगाना है, फिर सब्जेक्ट लगाना है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, तुम यानी यू, तो डू यू, उसके बाद नॉट, क्योंकि नहीं वाला है तो यहाँ पे नॉट भी लगाना पड़ेगा, तो डू यू नॉट, उसके बाद भी वन खेलना, खेलना यहाँ पे आपका वर्ब है तो खेलने का इंग्लिश का हो जाता है प्ले, तो यहाँ पे हो जाएगा डू यू नॉट प्ले। उसके बाद क्या है, क्रिकेट, तो क्रिकेट का क्रिकेट, फुटबॉल होता तो फुटबॉल हो जाता। तो आपका पूरा ट्रांसलेशन बन गया। क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलेगा, अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाना भूल जाते हैं तो फिर वहां पे आपको मार्क्स नहीं मिलेगा कुछ भी, ठीक है, जीरो मिलेगा, जीरो, ये सीधा गलत माना जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, do you not play cricket, इसका ट्रांसलेशन यही हो जाएगा, do you not play cricket. और एग्जाम्पल लेते हैं कुछ, ट्रांसलेशन को थोड़ा सा लंबा करते हैं, थोड़ा सा बड़ा ट्रांसलेशन लेते हैं। अगला एग्जाम्पल आपका क्या, क्या वह, क्या वह गाना, क्या वह गाना नहीं गाती है, क्या वह गाना नहीं गाती है। गाना गाना का इंग्लिश होता है सिंग और सॉन्ग, ठीक है। क्या वह गाना नहीं गाती है, इसका ट्रांसलेशन हम लोग बनाते हैं। क्या वह गाना नहीं गाती है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम लोग डू या डज का प्रयोग करेंगे। डू या डज का, तो देखिए यहाँ पे वह है, वह के लिए ही या सी आएगा, दोनों के साथ डज ही लगता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डज, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डज। अब देखिए ही है या सी है, यहाँ पे देखिए लास्ट में क्या है ती है, यानी लड़की के लिए यहाँ पे सी हो जाएगा। तो डज सी, उसके बाद सब्जेक्ट भी लगा दिया, उसके बाद नॉट, तो डज सी नॉट. उसके बाद देखिए भी वन लगाना है, तो भी वन क्या हो जाएगा यहाँ पे गाना, गाना गाती, गाती का क्या हो जाता है सिंग, यहाँ पे क्या हो जाएगा सिंग। और गाना गाना का इंग्लिश हो जाता है सिंग और सॉन्ग, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सिंग और सॉन्ग, ठीक है। तो पूरा हो जाएगा आपका गाना, गाना का ही इंग्लिश हो जाता है सिंग और सॉन्ग। जैसे खाना का इंग्लिश क्या होता है इट, है ना, लेकिन खाना खाना का इंग्लिश क्या होता है it food, है ना। फूड मतलब हो जाता है खाना, जब खाना को खाते हैं तो फूड, it food का प्रयोग करते हैं। वैसे ही गाना का होता है सिंग और गाना गाना का होता है सिंग और सॉन्ग, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला एग्जांपल देखते हैं। क्या, क्या वह मेरे बारे में, क्या वह मेरे बारे में, क्या वह मेरे बारे में नहीं सोचती है, क्या वह मेरे बारे में नहीं सोचती है। थोड़ा सा मैंने ट्रांसलेशन बड़ा करने का कोशिश किया है, आप लोग भी घर पे ऐसे ट्रांसलेशन लेके प्रैक्टिस करिए। जो भी डाउट होता है तो नीचे कमेंट करिए, मैं आपका कमेंट का हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डू या डज में से किसी एक का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए वह है तो यानी डज आएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा डज ही सी इट आता है तो क्या प्रयोग करते हैं डज, तो डज। देखिए लड़की के लिए यानी सी, तो डज सी, डज सी, उसके बाद किसका प्रयोग करते हैं नॉट, तो डज सी नॉट. उसके बाद भी वन, तो भी वन यहाँ पे सोचना यानी थिंक, सोचना का इंग्लिश होता है थिंक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थिंक, तो क्या हो जाएगा डज सी नॉट थिंक. उसके बाद मेरे बारे का इंग्लिश क्या होता है अबाउट मी, ये मैंने आपको बता रखा है, बहुत बार बताया है, बहुत सारे वीडियो में बताया है। तो क्या हो जाएगा does she not think about me, वह मेरे बा-, क्या वह मेरे बारे में नहीं सोचती है, ठीक है। और एग्जाम्पल लेते हैं क्या, क्या वह, क्या वह मेरे बारे में, क्या वह मेरे बारे में, क्या वह मेरे बारे में सब कुछ, क्या वह मेरे बारे में सब कुछ नहीं जानती है? क्या वो मेरे बारे में सब कुछ नहीं जानती है? नहीं जानती है। तो देखिए पहले से थोड़ा सा बड़ा हो गया, अब इसको ट्रांसलेट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले डू या डज, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा डज, क्योंकि यहाँ पे वह है तो यहाँ पे हो जाएगा डज। अब जानती है यानी लड़की है यानी सी, जानता रहता तो क्या हो जाता है ही, तो डज सी, उसके बाद किसका प्रयोग करते हैं नॉट का, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नॉट. तो डज सी नॉट, जानना का इंग्लिश यानी वर्ब अब लगाएंगे तो वर्ब क्या हो जाएगा यहाँ पे नो, यानी यहाँ पे हो जाएगा नो। तो डज सी नॉट नो, उसका सब कुछ, सब कुछ का हो जाता है एवरीथिंग, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एवरीथिंग। तो does she not know everything, उसके बाद मेरे बारे में क्या हो जाएगा अबाउट मी, तो does she not know everything about me, इसका फाइनल ट्रांसलेशन बन गया। ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर है। एक और एग्जांपल लेते हैं ताकि आपका जो डाउट है वो और अच्छे से क्लियर हो जाए। थोड़ा सा और सेंटेंस को बड़ा करते हैं, जैसे क्या, क्या रमन और रवि, क्या रमन और रवि, क्या रमन और रवि तुम्हारे बारे में, तुम्हारे बारे में, क्या रमन और रवि तुम्हारे बारे में सब कुछ नहीं जानते हैं? सब कुछ नहीं जानते हैं, नहीं जानते हैं। चलिए अब इसको ट्रांसलेट करते हैं। क्या रमन और रवि तुम्हारे बारे में सब कुछ नहीं जानते हैं? अब इसको ट्रांसलेट करते हैं तो देखिए क्या होगा इसका ट्रांसलेशन। रमन और रवि, ये दो नाम हो गया, दो नाम हो गया, यानी ये सिंगुलर नहीं होगा, सिंगुलर नहीं होगा तो यहाँ पे किसका प्रयोग होगा, डू का प्रयोग होगा। तो क्या हो जाएगा डू, उसका जो नाम है उसको ऐसे ही लिख दीजिए, तो डू रमन एंड रवि। ये याद रखिएगा कि नेम का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है, ठीक है। तो डू रमन एंड रवि, उसके बाद सबसे सब्जेक्ट लगा दिया, उसके बाद नॉट, तो नॉट, उसके बाद जानना का इंग्लिश हो जाता है नो, तो यहाँ पे हो जाएगा नो। उसके बाद आपका क्या हो जाएगा सब कुछ, तो सब कुछ का इंग्लिश क्या होता है एवरीथिंग, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एवरीथिंग, तो यहाँ पे हो गया एवरीथिंग। उसके बाद तुम्हारे बारे में, तुम्हारे बारे का क्या हो जाएगा अबाउट यू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अबाउट यू। तो फाइनल आपका ट्रांसलेशन क्या बन गया, do Raman and Ravi not know everything about you.
क्या रमन और रवि तुम्हारे बारे में सब कुछ नहीं जानते हैं? एक और इंपॉर्टेंट बात जो आपको पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अभी यूज हो रहा है, वो क्या है? तो देखिए, डू नॉट को शॉर्ट में डोंट कर दिया गया है और डज नॉट को शॉर्ट में डजेंट कर दिया गया है। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ क्या किया गया है, आपको मैं समझा देता हूँ एक बार, फिर आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे। जैसे जब भी आपको डू और नॉट है ना, किसी सेंटेंस में डू भी यूज हो रहा है और नॉट भी यूज हो रहा है, तो इसको शॉर्ट में कर दिया गया है डोंट। क्या कर दिया गया है? डोंट, ऐसे लिखा जाता है डोंट। और एक हो जाता है doesn't, does plus not doesn't बन जाता है। तो यहाँ पे क्या, ये हो गया डजेंट, ये हो गया डोंट, ये डोंट, ये डजेंट, डू नॉट बन गया डोंट, डज नॉट बन गया डजेंट। अब इसका प्रयोग कैसे करेंगे सर, एक एग्जांपल भी बता दीजिए। तो देखिए एक एग्जांपल ले लेते हैं, यही यही जो एग्जांपल है इसी को मैं शॉर्ट फॉर्म से बना के दिखाता हूँ। जैसे क्या तुम नहीं खेलते हो, तो देखिए इसी का ट्रांसलेशन यहाँ पे बनाते हैं, इसका ट्रांसलेशन यहाँ पे बनाते हैं। तो देखिए क्या तुम नहीं खेलते हो, तो देखिए सबसे पहले आप सब्जेक्ट पे जाइएगा, सब्जेक्ट क्या है, तुम है, तुम के साथ डू आता है या डज, तो डू आता है, तो यहाँ पे डू नॉट वाला प्रयोग होगा। देखिए नहीं भी है यहाँ पे, पहले ये देख लीजिएगा, ये ऐसा ना हो कि क्या तुम क्रिकेट खेलते हो हो और आप नॉट वाला लगा दे तो फिर गलत हो जाएगा। क्या भी होना चाहिए और नहीं भी होना चाहिए, ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे देखिए क्या तुम, तो तुम के साथ क्या आता है, डू या डज, तो डू आता है, तो यहाँ पे डोंट वाला प्रयोग करेंगे तो क्या हो जाएगा डोंट, तो क्या हो जाएगा डोंट। उसके बाद जैसे है ना यू प्ले क्रिकेट, तो you play cricket, don't you play cricket, ठीक है। बस यहाँ पे आपको नॉट को रिमूव करना था, नॉट हटाना था, नॉट आपने यहाँ से बीच से हटा दिया। ये नॉट को कहाँ ले गए हम लोग, इसके साथ है ना शॉर्टकट वाले में ले गए, तब ये हो गया डोंट यू प्ले क्रिकेट, तो फिर ऐसे हो गया। देखिए एक गलती नहीं करेगा जो ज्यादातर बच्चे कर देते हैं, वो क्या होता है, यहाँ पे देखिए डू लिख देंगे, उसके बाद सोचेंगे नॉट तो इस साइड ले आए हैं तो इस साइड लिख देते हैं डू नॉट यू और प्ले और उसके बाद क्रिकेट। तो फिर देखिए ये आपका बिल्कुल गलत है, ये जो है ना बिल्कुल गलत है। अगर आप सेपरेट नॉट यूज करना चाहते हैं, अलग से आप नॉट यूज करना चाहते हैं, तो उसको आपको हमेशा और हमेशा सब्जेक्ट के बाद रखना है, सब्जेक्ट के बाद आएगा। लेकिन अगर आप शॉर्टकट में यूज करना चाहते हैं तो वो नॉट इसके साथ मिक्स हो जाएगा, तो ऐसे आपको लिखना पड़ेगा, ऐसे आप नहीं लिख सकते हैं, ये गलत माना जाएगा, ये आपको कभी भी नहीं करना, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल आपको डज वाला भी करा देता हूँ, देखिए ये वाला एग्जाम्पल करते हैं यहाँ पे, ठीक है, एक डज वाला भी करा देते हैं, फिर आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। देखिए क्या वह गाना नहीं गाती है, तो यहाँ पे देखिए वह है ना, तो वह के साथ डज या डू, तो डज, तो डज नॉट वाला पहले नो, नहीं भी देख लीजिएगा आप लोग, ये तो नहीं वाला इसलिए मैं नहीं देख रहा हूँ, ठीक है।
तो डज वाला आएगा तो डज नॉट हो जाएगा तो डजेंट हो जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? डजेंट उसके बाद डजेंट हो गया, उसके बाद जैसे है वैसे लिख दीजिए। Doesn't she sing a song doesn't she sing a song ऐसे बनाएँगे, ठीक है? ये नहीं करिएगा आप लोग गलती कि सिंग में जैसे यहाँ पे नॉट यहाँ पे भी लगा दिए हैं डजेंट कर दिए हैं, और आप सी के बाद भी नॉट कर दीजिएगा तो फिर आपका गलत हो जाएगा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है? तो क्या हो जाएगा? Doesn't she sing a song ठीक है? आई होप गाइस कि आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करके जाइएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।